नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे IT sector के एक ऐसे पेनी स्टॉक्स के बारे में जो आपका पैसा इस दिवाली तक जो है डबल करने की पूरी क्षमता रखता है। ऐसा क्या है इस पेनी स्टॉक्स में जो आपके पैसे को डबल कर देगा और आप सभी को मालामाल करेगा? तो आज पूरा जो है इस IT sector के इस Multibagger penny share के बारे में एनालिसिस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि क्या इस पेनी स्टॉक्स में हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं। दोस्तों, पेनी स्टॉक्स काफ़ी रिस्की होता है क्योंकि इसमें पैसे डूबने के काफ़ी चांसेज होते हैं, लेकिन आप सही से एनालिसिस करके, पूरी रिसर्च करके और पूरी मेहनत के साथ सारी चीज़ों को खोज करके, ढूंढ करके यदि आप निवेश करते हैं तो फिर जो आपको जो लॉस होने की संभावना होती है वो काफ़ी कम होती है। और जब रिटर्न मिलते हैं दोस्तों तो एक हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार परसेंट के भी रिटर्न बनते हैं, लेकिन इसके लिए आपको रिसर्च करनी पड़ेगी। लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आप लोगों से एक निवेदन करना चाहूँगा कि किसी भी Multibagger stocks या किसी भी पेनी स्टॉक्स में निवेश करने से पहले सारे यूट्यूबर की बात सुनिए, मेरी भी सुनिए, लेकिन उससे पहले आप खुद जो है मार्केट में रिसर्च कीजिए, उसके बाद जो है पैसा निवेश कीजिए, क्योंकि आपका पैसा काफ़ी हार्ड एंड मनी है दोस्तों, तो ये आपकी जिम्मेदारी बनती है उसको सही से जो है एनालाइज करके ख़रीदने की। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी निवेदन है कि अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे। तो जो जिस पेनी स्टॉक्स की मैं बात कर रहा हूं दोस्तों, उसका शेयर प्राइस अभी उनचास रुपये सत्तर पैसे के करीब में चल रहा है और कल फ्राइडे के दिन तकरीबन 4.96% का अपर सर्किट लगता हुआ इसमें दिखाई दिया। पिछले सिक्स मंथ के इस साल के डेटा को चेक करें, यानी 1 जनवरी 2022 से लेकर और 24 जून 2022 तक के डेटा को चेक करें तो आप पाएंगे कि 160% का रिटर्न इस स्टॉक्स ने पिछले छः महीनों में बना कर दिया है। वहीं इस स्टॉक्स के वन ईयर के रिटर्न को देखें कि एक साल में इस स्टॉक्स ने अपने निवेशकों को कितना रिटर्न बनाकर दिया है, तो आप पाएंगे कि पिछले एक साल के अंदर अंदर इस स्टॉक्स ने 231% का एक मल्टी बैगर रिटर्न दिया है। और एक कंपनी स्टॉक मार्केट में लिस्ट हुए अभी ज़्यादा दिन नहीं हुआ, 22 अप्रैल 2016 को एक कंपनी स्टॉक मार्केट में लिस्ट हुई है और सात रुपये उनतालीस पैसे से इसका भाव बढ़कर आज जो है उनचास रुपये सत्तर पैसे पहुंच चुका है। तकरीबन पाँच सौ बहत्तर परसेंट का रिटर्न इस कंपनी ने पिछले छः सालों में दिया है। तो इस कंपनी की अंदर क्या ऐसी खूबी है जिसको देख के हमें निवेश करना चाहिए ताकि हमें भी जो है एक हज़ार दो हज़ार परसेंट का रिटर्न मिल सके। तो आज इस वीडियो में जो है पहले वाले सेक्शन में हम डिस्कस करेंगे कि इस कंपनी का नाम क्या है और ये कंपनी करती क्या है। तो दोस्तों इस कंपनी का नाम है निनटेक सिस्टम सॉल्यूशन लिमिटेड। तो निनटेक सिस्टम एक जो है leading providing software development company है और इसका बेसिक जो है मॉडल जो है इंडस्ट्रियल सप्लाई सप्लीमेंट में है, ऑटोमेटिव में है, प्रिंट मीडिया में है, पब्लिशिंग में है, बैंकिंग में है, फाइनेंशियल सर्विसेज में भी इस निनटेक सिस्टम लिमिटेड का जो है यूज होता है। निनटेक सिस्टम जो है उन्नीस सौ संतानवे में स्थित कंपनी है और 30 देशों में इसका जो है इसके 30 देशों में लगभग इसके कस्टमर्स हैं और 500 से अधिक कंपनियों और 100 से भी अधिक एस एम ई ओ के साथ जो है इसका टाई अप है। जिसके मेन पार्टनर्स की बात करें तो फायर आई इसके मेन पार्टनर्स हैं और फायर आई के अलावा तीन और भी लोग ऐसे इसकी मेजर पार्टनरशिप हैं जो आप देखेंगे तो चौंक जाएंगे। तो फायर आई के बाद जो दूसरे इसके सबसे इम्पोर्टेंट पार्टनर्स हैं वो हैं प्लोटो नेटवर्क। प्लोटो नेटवर्क जो है इनके एक मेजर पार्टनर्स के रूप में यहाँ पर काम कर रहे हैं। और जो तीसरे इसके पार्टनर्स के रूप में आ रहे हैं वो दोस्तों my cafe antivirus. M cafe antivirus का नाम आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा और एम कैफ़े एंटीवायरस एक काफ़ी पॉपुलर एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है जो आपके कंप्यूटर सिस्टम में सॉफ्ट हार्ड जो है एंटी वायरस को रिमूव करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसके अलावा सिसमेंटेक सिसमेंटेक असाइनमेंटेक जो है एक सीसी एवेन्यू की तरह एक पेमेंट सर्विस प्रोवाइडिंग कंपनी है जो ऑनलाइन जो है डिजिटल पेमेंट प्रोवाइड करने के लिए एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करती है और इस कंपनी का use transportation and logistic sector में किया जाता है। तो ट्रांसपोर्टेशन में देखें तो इसके बहुत सारे क्लाइंट्स हैं। इसके अलावा प्रिंट मीडिया एंड पब्लिशिंग यानी कि जो छपाई का काम होता है, जो हार्ड कॉपी पे जो प्रिंटिंग का काम होता है, जो बुक पब्लिशिंग का काम होता है, उसमें भी इस कंपनी जो है अपना सपोर्ट प्रोवाइड करती है और जो उससे रिलेटेड जो सॉफ्टवेयर होते हैं उसको जो है एक कंपनी बनाती है। इसके अलावा जो टू व्हीलर और फोर व्हीलर के अंदर जो ऑटोमेटिव ऑटोमोटिव सेशन लग, लगा होता है, जो गाड़ियों के अंदर इनसाइड जो इनोवेटिव पार्ट्स होते हैं, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पार्ट्स होते हैं, जो पूरी तरह से इंटरनेट से कनेक्टेड होते हैं, उसको जो है एक कंपनी बनाती है और अपनी सर्विस प्रोवाइड करती है। इसके अलावा क्लाउड सर्विसेज को देखें, एप्लीकेशन इंजीनियरिंग में देखें और ऑटोमेटिव टेस्टिंग में देखें तो एक कंपनी काफ़ी अच्छी तरीके से परफॉर्म करती हुई नज़र आ रही है। तो Nintek system software solution limited को आप जो है अपने रडार पे रख सकते हैं। लेकिन क्या इस कंपनी के बिजनेस मॉडल को देख के हमें निवेश करना चाहिए? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल नहीं। इसके अलावा निवेश करने से पहले हमें इसके चार्ट को, इसके बैलेंस शीट को देखना ज़रूरी है क्योंकि वो सबसे इम्पोर्टेंट दूसरा पार्ट है। तो दूसरे पार्ट में हम बात करेंगे इसके बैलेंस शीट को। तो मार्केट कैप के हिसाब से देखें तो इक्यावन करोड़ तीस लाख रुपए की इसका टोटल मार्केट कैप है। बुक वैल्यू इस कंपनी की दस रुपये नब्बे पैसे है। स्टॉक पी 18.50 का परसेंट एटीन पॉइंट फाइव जीरो का है। फेस वैल्यू इस कंपनी की दस रुपये है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो 24.50 परसेंट का इसका आर ओ सी निकल के आ रहा है, आर ओ ई निकल के आ रहा है। आर ओ सी की बात करें तो 32.60 परसेंट का है। कंपनी डिविडेंड पे आउट नहीं करती है। और सबसे मजबूत और सबसे यूनिक स्ट्रेंथ ये है कि मात्र बावन करोड़ की कंपनी पूरी तरह से डेप्ट फ्री है। जी हाँ दोस्तों, इस कंपनी के ऊपर एक भी रुपए का कर्जा नहीं है, जो एक यूनिक स्ट्रेंथ इस कंपनी में क्रिएट करता है। सेल्स की बात करें तो 2020 में इसका टोटल सेल्स हुआ था सात करोड़ चौहत्तर लाख रुपए का, जो 2021 में बढ़कर हो गया दोस्तों आठ करोड़ चौरासी लाख रुपए। वहीं 2022 का डेटा चेक करें तो 19 करोड़ इक्यासी लाख रुपए का जो है इस कंपनी ने नेट सेल्स जनरेट किया है। प्रॉफिट की बात करें तो 2020 में इस कंपनी को प्रॉफिट हुआ था एक करोड़ चौबीस लाख रुपए का नेट प्रॉफिट, सॉरी एक करोड़ अट्ठाईस लाख रुपए का नेट प्रॉफिट। वहीं 2021 में बढ़कर इसका प्रॉफिट हो गया एक करोड़ इकतीस लाख रुपए। और वहीं 2022 में देखें तो दो करोड़ सतहत्तर लाख रुपए का नेट प्रॉफिट होता हुआ इस कंपनी को दिख रहा है। कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ रेट को देखें तो इस कंपनी का कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ सीएजीआर में फाइव ईयर का देखें तो 45 परसेंट निकल के आ रहा है, थ्री ईयर का देखें तो 36 परसेंट। और कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ को देखें तो एक कंपनी पिछले पाँच सालों से 50 परसेंट के सीएजीआर के साथ जो है कंपाउंडेड ग्रोथ के साथ जो है प्रॉफिट में चल रही है। और यही कारण है कि इस स्टॉक प्राइस सीजीआर में भी धमाका होने वाला है। और वन ईयर का चेक करें तो 243 परसेंट के सीएजीआर के साथ इसका शेयर भाव बढ़ रहा है। थ्री ईयर का चेक करें तो 43 परसेंट और फाइव ईयर का चेक करें तो 32 परसेंट के सीएजीआर के साथ जो है इसका भाव बढ़ रहा है। रिजर्व प्राइस की बात करें तो 2019 में एक करोड़ छियालीस लाख रुपए इस कंपनी के पास रिजर्व प्राइस था, तो 2020 में बढ़कर तीन करोड़ तेरह लाख रुपए हो गया। और 2021 में देखें तो चार करोड़ इकतालीस लाख रुपए जो है कंपनी के पास सरप्लस मनी रिजर्व प्राइस के रूप में पड़ा हुआ है। कर्ज की बात करें तो मात्र जीरो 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 एक भी रुपए का इस कंपनी के ऊपर कर्ज नहीं है। प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो तकरीबन 47.38 परसेंट का शेयर होल्डिंग जो है इसके प्रमोटर्स के पास है और 52.62 परसेंट का स्टेक जो है और शेयर होल्डिंग जो है पब्लिक के पास है, आम जनता के पास है। तो एक सुपर मल्टीबैगर स्टॉक है दोस्तों। अभी इसने पाँच साढ़े पाँच सौ का रिटर्न दिया इस कंपनी में, वो पूरी पोटेंशियल है कि आपके पैसे को दस गुना बीस गुना करने की।
तो एक Multibagger share है दोस्तों, और जब भी इस stocks में आपको मौका मिले आपको निवेश जरूर करना चाहिए, क्योंकि पेनी स्टॉक्स में क्या होता है, जब भागते हैं दोस्तों तो ख़रीदने का मौका नहीं मिलता है। तो इस stocks को ख़रीदने से पहले आप जो है इमोशन से ज़्यादा लॉजिक से काम कीजिए और किसी भी stocks को ख़रीदने से पहले दिल से ज़्यादा दिमाग से काम लीजिए और अपने आप सोचिए कि क्या उस कंपनी में वो पोटेंशियल है कि आपके पैसे को 20 गुना 30 गुना करने की क्षमता रखती है। क्योंकि होता क्या है कि कोई स्टॉक पहले 1000 का था, अब एक पैसे पे आ गया, तो क्या संभावना है कि वो पैसा 10 रुपये तक उसका भाव जाएगा। हो सकता है कि कल वो मार्केट से डिलिस्ट हो जाए, लेकिन जिसने अभी नीचे से बढ़ना स्टार्ट किया है आपको हमेशा उस पर पैसा लगाना चाहिए। तो एक सुपर मल्टी बैगर स्टॉक है दोस्तों। यदि आप इस stocks में पैसा निवेश करते हैं तो निश्चित तौर पे आपका पैसा लॉन्ग टर्म में 5 सालों के बाद जो है 10 गुना 20 गुना होने की क्षमता रखता है। वीडियो पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि एक लाइक आपका हमें मोटिवेट करता है।